अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूँ अच्छे से होंगे। तो सऊदी अरब में भाई जब हम लोग आते हैं ड्राइविंग लाइन में और जब हमारा लाइसेंस बन जाता है और हम जब लाइसेंस ले लेते हैं तो हमारे लाइसेंस के ऊपर एक कोड लिखा रहता है जीरो से लेकर आठ तक। जब ये लिखा रहता है इसका मतलब है कि इसका कुछ कारण होगा, कुछ रीज़न होगा, तभी लिखा रहता है। और बहुत सारे भाइयों को इस कोड के बारे में पता नहीं रहता है और ये अगर फॉलो नहीं करते हैं इस कोड को तो आप पर जुर्माना भी लग सकता है। तो हमें जानना ज़रूर चाहिए कि इस कोड का आखिर मतलब क्या होता है। जैसे मैं हाउस ड्राइवर हूँ, मैं लाइट गाड़ी चलाता हूँ फैमिली में, तो मेरे भी कोड, तो मेरे भी लाइसेंस पे जो है, मेरे भी लाइसेंस पे एक नंबर का कोड लिखा हुआ है और किसी लाइसेंस पे दो लिखा रहता है, किसी लाइसेंस पे तीन लिखा रहता है, किसी पे ऐसा आठ नंबर कोड तक आपके लाइसेंस पे लिखा रहेगा। आप लोग अपना लाइसेंस चेक कर सकते हैं, उस पर ज़रूर लिखा होगा नौवीं लाइन में कि आपके लाइसेंस पर कौन सा कोड लिखा हुआ है। तो हमें इस कोड के बारे में ज़रूर जानना चाहिए। और जो लोग भाई सऊदी अरब आना चाहते हैं या आ रहे हैं ड्राइविंग लाइन में, अगर वो आ रहे हैं तो उनका भी लाजिम है कि लाइसेंस बनेगा। बिना लाइसेंस के यहाँ गाड़ी नहीं चला सकते। चलाओगे बिना लाइसेंस के पकड़े जाओगे तो भाई फ़ाइन है, लंबा फ़ाइन है, तो आपको जुर्माना भी पड़ सकता है इस पर अगर अगर बिना लाइसेंस के अगर गाड़ी आप चलाए तो। तो आखिर इस कोड का मतलब क्या होता है जो जीरो से लेकर आठ नंबर तक कोड लिखा रहता है लाइसेंस के ऊपर, इस कोड का आखिर मतलब क्या होता है? तो चलिए जानते हैं वीडियो में कि इस कोड का मतलब क्या होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं जीरो कोड यानी बिदून कोड। आपका लाइसेंस के ऊपर, आपके लाइसेंस के ऊपर लिखा रहेगा बिदून कोड। जहां एक नंबर दो नंबर लिखा रहता है वहीं पर आपका लिखा रहेगा बिदून कोड यानी जीरो। और बिदून कोड मतलब जीरो कोड का मतलब होता है कि आपके लाइसेंस पर कोई प्रतिबंध नहीं है, मतलब कि कोई भी बैन नहीं है। आप जिस तरीके का गाड़ी चाहें उस तरीके की गाड़ी चला सकते हैं, जहां मर्जी वहां गाड़ी आप चला सकते हैं, आप पर कोई बैन नहीं लगेगा, ना कोई जुर्माना लगेगा। तो जीरो कोड का मतलब होता है यही, किसी भी प्रकार की आप गाड़ी चला सकते हैं जीरो कोड वाले। अब बात आती है कोड नंबर एक की। जैसे हमारे लाइसेंस पे लिखा हुआ है कोड नंबर एक, हमारा जो है यहाँ पर कोड नंबर एक लिखा हुआ है, तो इसका मतलब है कि हम सिर्फ ऑटोमेटिक गाड़ी चला सकते हैं, ऑटोमेटिक कार ड्राइविंग कर सकते हैं। मैनुअल कार यानी गियर वाली कार को हम बिल्कुल नहीं चला सकते हैं, सिर्फ ऑटोमेटिक कार ही चला सकते हैं सऊदी अरब में। अगर आपके लाइसेंस पर कोड नंबर दो लिखा है तो इस दो नंबर का मतलब होता है कि अगर आपके शरीर में कोई डैमेज है या कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए आपको एक सप्लीमेंट, एक डिवाइस लेना ज़रूरी है, और वो ताकि आपके शरीर को जो हिस्से में आपका कोई प्रॉब्लम है तो आपको वो दिख सकते हैं, किसी भी तरीके से आपको दिखाया जा सके। तो इस तरीके का कोई भी डिवाइस आपको जो है यूज करना पड़ेगा। उसके बाद बारी आती है नंबर तीन की। अगर आपके लाइसेंस के ऊपर नंबर तीन लिखा हुआ है, नंबर तीन कोड लिखा हुआ है, तो आपको इसका मतलब है कि आपको गाड़ी चलाते समय चश्मा या लेंस का यूज करना ज़रूरी है। अगर आपके लाइसेंस पर तीन नंबर लिखा हुआ है तो इस पर इसमें जो है आपको चश्मा या आपके आंखों में लेंस लगाना ज़रूरी है, ये नंबर तीन का मतलब होता है अगर आपके लाइसेंस के ऊपर तीन नंबर लिखा हुआ है तो। और अगर आपके लाइसेंस के ऊपर नंबर चार लिखा हुआ है तो नंबर चार का मतलब होता है कि आप सिर्फ डे में गाड़ी चलाएंगे, यानी आप सिर्फ दिन में ही गाड़ी चला सकते हैं। तो जैसा कि सुबह सूरज निकलने के आधे घंटे के बाद आप गाड़ी स्टार्ट कर सकते हैं, चला सकते हैं ऑन रोड, और उसके बाद सूरज डूबने के डेढ़ घंटे के बाद आपको गाड़ी को स्टॉप कर देना है, ड्राइविंग बिल्कुल नहीं करना है। उसके बाद नंबर आता है पाँच का। अगर आपके लाइसेंस के ऊपर नंबर पाँच लिखा हुआ है तो आपको जो है इसका मतलब होता है कि अपने कान में आला जो मशीन होती है जो सुनने के काम आता है, तो वो आपको लाजिम लगाना होगा। तो नंबर पाँच का मतलब ये होता है, ये उन लोगों के लिए है जो नहीं सुनते हैं। बहुत सारे लोग जो है कान में आला यूज करते हैं आवाज़ सुनने के लिए, तो उनको जो है ये नंबर पाँच का कोड दिया जाता है और उनको ज़रूरी है कि कान में आला लगाकर ही ड्राइव करें। उसके बाद नंबर आता है छः का। अगर आपके लाइसेंस के ऊपर नंबर छः लिखा हुआ है तो आप सिर्फ सऊदी अरब के अंदर ही गाड़ी चला सकते हैं, यानी सऊदी अरब के बाहर आप गाड़ी नहीं चला सकते हैं, इंटरनेशनल गाड़ी आप नहीं चला सकते हैं, सिर्फ सऊदी अरब के अंदर ही आपको गाड़ी चला सकते हैं। इस लाइसेंस से जिस पर आपका छः नंबर लिखा हुआ है, कोड नंबर छः, तो उस पर जो है आप सिर्फ सऊदी अरब में ही गाड़ी चला सकते हैं, सऊदी अरब के बाहर उस लाइसेंस का यूज नहीं कर सकते। अगर आपके लाइसेंस के ऊपर नंबर सात लिखा हुआ है तो ये जो विकलांग लोग रहते हैं जिसके हाथ में ही एक्सीलेटर और ब्रेक का, का यूज करने के लिए बना रहता है, तो उनके लिए ये नंबर सात का लाइसेंस बनता है। उनके उनके लाइसेंस पर नंबर सात लिखा रहता है। नंबर सात का मतलब होता है कि ड्राइवर सिर्फ विकलांग वाली गाड़ी ही चला सकता है, जिसका जिसका कंट्रोल हाथ में ही होता है, एक्सीलेटर और ब्रेक दोनों हाथ में ही होता है, तो वो उस तरीके का गाड़ी चला सकता है नंबर सात वाला। अगर आपके लाइसेंस पर नंबर आठ लिखा हुआ है, नंबर आठ का कोड लिखा हुआ है, तो आप उस गाड़ी को अगर आप ड्राइव कर रहे हो तो आप उस गाड़ी को किसी तिजारती काम के लिए या किसी जो है व्यावसायिक काम के लिए आप उसे यूज बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। तो ये होता है भाई इसका मतलब जो जीरो से लेकर आठ तक कोड नंबर आपके लाइसेंस पे लिखा रहता है, इसका मतलब ये होता है। तो इसे जो है फॉलो ज़रूर करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि लाइसेंस ले लिए और लाइसेंस मिल गया तो कोई भी गाड़ी चला सकते हैं या कैसा भी गाड़ी चला सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। हर चीज़ का रूल है भाई, इसलिए जो है इस लाइसेंस पर ये कोड लिखा रहता है। तो कितने सारे भाइयों को इस कोड के बारे में मालूम था और किसी को नहीं मालूम था, कमेंट में ज़रूर लिखें। तो उम्मीद है कि वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही होगी। जितने भी ड्राइवर भाई हैं सबको ये जानना जरूरी है कि इस कोड का मतलब क्या होता है। तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा ताकि और भाइयों को भी मालूम पड़ सके, जो भी ड्राइवर भाई हैं अपने उनको मालूम पड़ सके, जो सऊदी अरब में ड्राइविंग कर रहे हैं तो उनको भी मालूम पड़ सके। और वीडियो को अगर चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को भाई सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको ज़रूर पहुँचे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। आप लोग अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़, जय हिंद।